प्रिथ्वी की गतिया, Chapter No. 3, Motions of the Earth दोस्तों क्या आप जानते हैं? हमारी प्रिथ्वी की गती दो प्रकार की है घूलनन एवं परिक्रमन प्रिथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूलनन कहलाता है सूर्य के चारो और एक स्थिर कक्ष में प्रिथ्वी की गती को परिक्रमन कहते है The Earth has two types of motions, namely rotation and revolution Rotation is the movement of the Earth on its axis The movement of the Earth around the Sun in a fixed path or orbit is called revolution प्रिथ्वी का अक्ष एक कालपनिक रेखा है, जो इसके कक्षिय सता से 6.5 दिगरी का कोन बनाती है The axis of the Earth which is an imaginary line, makes an angle of 66.5 degree with its orbital plane प्रिथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है The Earth receives light from the Sun प्रिथ्वी का आकार गोले के समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोश्मी प्राप्त होती है सूर्य की और वाले भाग में दिन होता है, जबकि दूसरा भाग जो सूर्य से दूर होता है वहां रात होती है Due to the spherical shape of the Earth, only half of it gets light from the Sun at a time The portion facing the Sun experiences day while the other half away from the Sun experiences night Globe पर वो व्रिथ जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीष्टी व्रिथ कहते है The circle that divides the day from night on the globe is called the circle of illumination प्रिथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग 24 गंटे का समय लेती है घूर्णन के समय काल को प्रिथ्वी दिन कहा जाता है ये प्रिथ्वी की दैनिक गती है The Earth takes about 24 hours to complete one rotation around its axis The period of rotation is known as the Earth Day This is the daily motion of the Earth प्रिथ्वी की दूसरी गती जो सूर्य के चारू और कक्ष में होती है उसे परिक्रमन कहा जाता है The second motion of the Earth around the Sun in its orbit is called revolution प्रिथ्वी एक वर्ष या 365 एक बट्टा चार दिन में सूर्य का एक चक्कर लगाती है हम लोग एक वर्ष 365 दिन का मानते हैं तथा सुविधा के लिए 6 गंटे को इसमें नहीं जोडते है It takes 365 and 1 by 4 days to evolve around the Sun We consider a year as consisting of 365 days only and ignore 6 hours for the sake of convenience चार वर्षों में प्रते एक वर्ष के बचे हुए 6 गंटे मिलकर एक दिन यानि 24 गंटे के बराबर हो जाते है इसके अतिरिक्त दिन को फर्वरी के महीने में जोडा जाता है इस प्रकार प्रतेक चौथे वर्ष फर्वरी माह 28 के बदले 29 दिन का होता है 6 hours saved every year are added to make 1 day, 24 hours, over a span of 4 years This surplus day is added to the month of February Thus, every 4th year, February is of 29 days instead of 28 days ऐसा वर्ष जिसमें 366 दिन होते हैं उसे leap वर्ष कहा जाता है Such a year with 366 days is called a leap year प्रिथवी दीर्ग वित्ताकार पत्थ पर सूर्य के चारो और चक्कर लगाती है The earth is going around the sun in an elliptical orbit ध्यान दीजिए कि प्रिथवी पूरे कक्ष में एक ही दिशा में जुकी हुई है Notice that throughout its orbit, the earth is inclined in the same direction सामा निता एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शर्द रितों में बाटा जाता है रितों में परिवर्तन सूर्य के चारो और प्रिथवी की स्थिती में परिवर्तन के कारण होता है A year is usually divided into summer, winter, spring and autumn seasons Seasons change due to the change in the position of the earth around the sun 2. June को उत्तरी गोलार्द में सूर्य की किरने करक्रेखा पर सीधी पड़ती है इसके परिणामस्वरूप इन क्षेत्रों में उश्मा अधिक प्राप्त होती है On 21st June, the northern hemisphere is tilted towards the sun The rays of the sun fall directly on the tropic of cancer As a result, these areas receive more heat द्रूपों के पास वाले गशेत्रों में कम उश्मा प्राप्त होती है क्योंकि वहाँ सूर्य की किरने तिर्ची पड़ती है उत्तर द्रूप सूर्य की तरफ जुका होता है तथा उत्तरी द्रूप रेखा के बाद वाले भागों पर लगभग 6 महीने तक लगातार दिन रहता है The areas near the poles receive less heat as the rays of the sun are slanting The North Pole is inclined towards the sun and the places beyond the Arctic Circle experience continuous daylight for about 6 months चुन की, उत्तरी गोलार्द के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोश्नी प्राप्त होती है इसलिए विशुवत वृत के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है Since a large portion of the northern hemisphere is getting light from the sun it is summer in the regions north of the equator 21. जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है पृत्वी की इस अवस्था को उत्तर आयनांत कहते है The longest day and the shortest night at these places occur on 21st June This position of the earth is called the summer solstice इस समय दक्षनी गोलार्द में स्थिती विप्रीत होती है यहां सर्दी का मौसम होता है राते दिन की अपेक्षा छोटी होती है At this time in the southern hemisphere all these conditions are reversed It is winter season there The nights are longer than the days 22 December को दक्षन दूप के सूर्य की और जुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरने सीधी पड़ती है इसलिए दक्षनी गोलार्द के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है On 22nd December The Tropic of Capricorn receives direct rays of the sun as the south pole tilts towards it As the sun's rays fall vertically at the Tropic of Capricorn 23.5 degrees A larger portion of the southern hemisphere gets light इसलिए दक्षनी गोलार्द में लंबे दिन तथा छोटी रातो वाली ग्रीश मृतू होती है Therefore, it is summer in the southern hemisphere with longer days and shorter nights पृत्वी की इस अवस्था को दक्षन एयनांत कहा जाता है This position of the earth is called the winter solstice इसके ठीक विप्रीट स्थिती उत्तरी गोलार्द में होती है यहां दिन रातों की अपेक्षा छोटे होते है The reverse happens in the northern hemisphere Here the nights are longer than the day 21, March एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरने विशुवत वृत पर सीधी पड़ती है इस अवस्था में कोई भी धृूब सूर्य की ओर नहीं जुका होता है इसलिए पूरी पृत्वी पर रात एवं दिन बराबर होते है इसे विशुव कहा जाता है On 21st March and September 23rd, direct rays of the sun fall on the equator At this position, neither of the poles is tilted towards the sun So, the whole earth experiences equal days and equal nights This is called an equinox 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्द में शर्द रितु होती है जबकी दक्षणी गोलार्द में वसंत रितु होती है On 23rd September, it is autumn season in the northern hemisphere and spring season in the southern hemisphere 21 March को स्थिती इसके विप्रीत होती है जब उत्तरी गोलार्द में वसंत रितु तथा दक्षणी गोलार्द में शर्द रितु होती है The opposite is the case on 21st March when it is spring in the northern hemisphere and autumn in the southern hemisphere इस प्रकार, स्पष्ठ है कि प्रित्वी के घूर्णन एवं परिक्रमन के कारण दिन एवं रात तथा रितुओं में परिवर्तन होता है Thus, you find that there are days and nights and changes in the seasons because of the rotation and revolution of the earth respectively धन्यवाद दोस्तो Thank you friends अगर आपको ये चैप्टर अच्छे से समझाया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें